अगर आप मेरे चैनल पर नहीं है तो प्लीज मेरे चैनल को ज़रू सब्सक्राइब कर दीजिएगा चलिए बनाते हैं सबसे पहले एक बाउनेंगे उसके अंदर डालेंगे हम तीन चमच खी यह हमने देखिए मेल्टेट खी नहीं लिया है अब हम इसके अंदर डाल देंगे शुकर जो हमने प्रेश कर ली थी मिक्सिवार के अंदर अब हम इसको एक चमच की हज़़ों फ्रेट लेंगे अच्छे से मिक्स होती है जब तक यह सारा मिक्स नहीं हो जादा तब तक फ्रेट देंगे इसको देखें हमने अच्छे से प्रेट लिया है अब भी हम इसको दो दिन मिनट तक और फ्रेटे लिए इसको बनाना बहुत आसान है घर पर आप इसको जरूर ट्राइब कीजिएगा तब भी इसी तब दिल कर जाता है नीठा खाना तो आप यह बना सकते हैं हमने चने की दाल का आटा लिया है जो घर पर चली के दाल होती है इसको हमने पीच लिया था जो डाल रहे है इसको अच्छे सा मिक्स करेंगे आप इसको घर पर कोई गेस्ट आदे तब लूंके आपी बना के रख सकते हैं पर टापट पांस मिनिट के अंदर दन जाता है यह अब हम इसके अंदर डालेंगे पछली कोटें हुए पर से हुए बदाम आप इसमें कोई बुचाई फूट्स टाल सकते हों इसको अथे समिल अब हम इसको हाथ की हेल्प से इसका एक डू तयार करेंगे यह दो हमने तयार कर लिया है दूसरे हाथ की हैं से हम इसके बॉल बनाएंगे चोटे-चोटे बॉल्स बनाते हैं इसको टाप करेंगे और इसमें बदाम डाल देंगे ऐसे ही हम सारे तयार कर लेंगे दीरे-दीरे अगर आप अपने बच्चों को बना कर देंगे तो वह बहुत खुश हो कर खाएंगे इसको और ये खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है ये हमने सारे बना कर तयार कर लिये थे अगर आपको मेरी वीडियो लाइक अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक कर कर बताईएगा बढ आपको में! ये रधन ये कर दमें से स्टे कर्या जए